Students welcome on my channel Biology by Anchal sir. Video start होने से पहले इसको आप सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर करें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, तभी आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिलेगी ANIMAL TISSUE के बारे में। हम स्टार्ट कर रहे हैं ANIMAL TISSUE. पहला पार्ट हमने आपने पढ़ चुका था, अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं पार्ट नंबर टू। उतना ही इंपॉर्टेंट है, मैंने डिस्कस पहले कर लिया था। एनटीएससी के लिए भी इंपॉर्टेंट है ये, क्लास टेंथ के बच्चे भी इसको ज़रूर पढ़ें और क्लास इलेवेंथ के बच्चे भी इसको ज़रूर पढ़ें। मूव करते हैं हम पार्ट टू से। इसमें स्टार्ट करते हैं हम कार्टिलेज से। कार्टिलेज जो है ये भी एक टाइप का कनेक्टिव टिश्यू है और ये कार्टिलेज जिससे फॉर्म होता है, जो कार्टिलेज की सेल होती है उसे कहते हैं हम लोग क्या, कॉन्ड्रोब्लास्ट। कॉन्ड्रोब्लास्ट जो है वो कॉन्ड्रोसाइट सेल्स को बनाने का काम करती है। हर एक कॉन्ड्रोसाइट्स जो होती है वो एक छोटे से एम्प्टी प्लेस में होती है। उस एम्प्टी प्लेस को बोलते हैं क्या हम लोग, लैक्यूना। लैक्यूना का मतलब ही क्या होता है, empty space, lacuna, blank space. Clear है? अब यहाँ दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे जो भी दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्या कि अगर यहाँ पे वन टू फोर कार्टिलेजिनस सेल्स पाई जा रही हैं, यहाँ पे कहाँ पाई जा रही हैं, ये लैक्यूना के अंदर पाई जा रही हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वन टू फोर सेल्स क्या होती हैं, पाई जाती हैं कहाँ पे, इनसाइड द लैक्यूना के अंदर। और लैक्यूना जो होता है ये एक फ्लूइड फिल्ड एरिया होता है, इसके अंदर फ्लूइड क्या होता है, फिल्ड होता है। अगर देखा जाए तो कार्टिलेज के मैट्रिक्स, उसके सराउंडिंग का जो मैट्रिक्स है, केमिकल क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट है उसके अंदर, यहाँ पे उसके अंदर प्रेजेंट है क्या, water, protein, carbohydrate, collagen fibres यहाँ ये प्रेजेंट हैं। और इसमें काफ़ी कम अमाउंट में क्या है, काफ़ी कम अमाउंट में प्रेजेंट है क्या, कैल्शियम सॉल्ट। ये चीज़ आपको बोन में काफ़ी ज़्यादा मिलेगा यहाँ पे। इस मैट्रिक्स से क्या होता है प्रोड्यूस, ये मैट्रिक्स कौन प्रोड्यूस करता है, तो यही कॉन्ड्रोसाइट्स क्या करती है, प्रोड्यूस करती है। यही सेल क्या करती है, प्रोड्यूस करने का काम करती है। टाइप्स ऑफ कार्टिलेज की बात करते हैं। टाइप्स ऑफ कार्टिलेज क्या है, हमारे बॉडी में क्या है, थ्री टाइप का प्रेजेंट है यहाँ पे। अगर बात करें हम लोग तो पहला क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे, क्या हाइलाइन, सेकंड क्या है येलो इलास्टिक कार्टिलेज, और थर्ड क्या है व्हाइट फाइब्रस कार्टिलेज। डायग्राम को मैं जूम कर रहा हूं आपको आसानी से दिखाई देने के लिए। यहाँ पे अगर इसको डिटेल में देखेंगे भी हम लोग, यहाँ पे इलास्टिक कार्टिलेज का मतलब क्या है कि ये सबसे ज़्यादा फ्लेक्सिबल कार्टिलेज होता है और अपने कान को आप पकड़ के देख सकते हैं कि कितना कान आपका सॉफ्ट है, कितना मुलायम है। सेकंड जो है फ्लेक्सिबल के फॉर्म में वो है क्या, हाईलाइन कार्टिलेज। नोज के का जो मिडिल रीजन है, नोज का जो टिप रीजन है, नोज जो बना हुआ है वो किससे बना है यहाँ पे, ये हाईलाइन कार्टिलेज से बना हुआ है। जो हार्ड कार्टिलेज है वो क्या कहते हैं उसको हम लोग क्या कहेंगे, हम लोग क्या फाइब्रो कार्टिलेज बोलते हैं। डिटेल में देखेंगे हम लोग नेक्स्ट पेज पे।
एक एक को लेके चलते हैं यहाँ पे कि हाइलाइन कार्टिलेज का जो फॉर्मेशन है हमारे बॉडी में वो कहाँ कहाँ प्रेजेंट है। तो ये प्रेजेंट है कहाँ पे? Tip and tip of the ribs and bones of the sternum. Sternum क्या है पहले देखते हैं। ये हमारा क्या है, टोटली क्या है, ये रिब केज दिखाई दे रहा है। मैं जूम कर लेता हूँ उसको, आसानी से दिखाई देगा आपको। ये रिब केज दिखाई दे रहा है। ये पूरा का पूरा जो टाई शेप की बोन दिखाई दे रही है, ये टाई दिखाई दे रहा होगा आपको यहाँ पे, टाई शेप की बोन दिखाई दे रही है। इसे क्या बोलते हैं हम लोग, बोलते हैं इसको स्टर्नम, स्टर्नम है। और ये रिब्स जो हैं, रिब्स जहां पे आके इससे अटैच हो रहे हैं, ये ब्लू कलर का रीजन जो है, ये जो रीजन है यही क्या है, वो कार्टिलेज है, it's called the hyaline cartilage, जो आप देख रहे हैं यहाँ पे। क्लियर है? तो ये पहला हो गया यहाँ पे क्या कि रिब्स के अंदर क्या है प्रेजेंट है यहाँ पे, जो ब्लू कलर का पोर्शन हो गया, यहाँ से रिब्स का अटैचमेंट हो रहा है स्टर्नम से। ये क्या हो गया, ये दोनों क्या है, हाइलाइन कार्टिलेज के बने हुए हैं। बोन सरफेस की बात करते हैं एट साइनोवियल ज्वाइंट। ये हमारे बोन्स हैं, ये अपर बोन दिखाई दे रही है आपको यहाँ पे, ये लोअर बोन दिखाई दे रही है आपको यहाँ पे। यहाँ पे जो ज्वाइंट है इसके बीच में लिक्विड प्रेजेंट है, इस लिक्विड को बोलते हैं क्या हम लोग, साइनोवियल ज्वाइंट। इसके सराउंडिंग में ये जो, ये जो प्रेजेंट है यहाँ पे, ये जो कार्टिलेज प्रेजेंट दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे क्या, ये हाइलाइन कार्टिलेज यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे। हर एक लॉन्ग बोन्स के हेड पे हाइलाइन कार्टिलेज क्या होता है, प्रेजेंट होता है, जो क्या करता है, सब सपोर्ट करने का काम करता है यहाँ पे। लैरिंग्स, अगर लैरिंग्स की बात करें हम लोग, क्या दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे कि ये पूरा का पूरा जो लैरिंग्स है, जो वॉइस बॉक्स होता है, उसे हम क्या कहते हैं, लैरिंग्स करने का काम कहते हैं। ट्रैकिया और बात करेंगे ट्रैकिया और ब्रोंकी की बात करेंगे हम लोग यहाँ पे। ट्रैकिया और ब्रोंकी जो है, ये जो विंड पाइप है इसे कहते हैं हम ट्रैकिया कहते हैं। इस ट्रैकिया के ऊपर आपको ये ब्लू कलर की रिबन दिखाई दे रहे होंगे। ये सारे के सारे रिबन्स जो हैं ये कार्टिलेज से बने हुए हैं। और कार्टिलेज कौन सा है आपका, ये हाइलाइन कार्टिलेज। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है कि जो विंड पाइप है उसको सपोर्ट करने के लिए ये लैरिंग्स, ये रिंग्स लगी रहती हैं। ये रिंग्स क्या है, सी शेप की होती हैं, टोटली कंप्लीट नहीं होती हैं। ये सी शेप दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो ये रिंग्स जो बनी हुई हैं इनकम्प्लीट रिंग्स हैं, और किसकी बनी हुई है, ये हाइलाइन कार्टिलेज की बनी हुई है यहाँ पे। क्लियर है आपको? अब जो ट्रैकिया होता है वो आगे चल के क्या होता है, ये डिवाइड हो जाता है टू पार्ट में, एक राइट लंग में चला गया, एक लेफ्ट लंग में चला गया। तो इनको बोलते हैं हम लोग क्या, the branch is called the, is called the bronch, bronchi. दोनों को क्या बोलेंगे, ब्रोंकी बोलेंगे। क्लियर है? नाउ नेक्स्ट, लास्ट में क्या दिखाई दे रहा है, part of the nasal system. जो नेजल हमारे पोर्स प्रेजेंट हैं उनके बीच में जो एक सेप्टम प्रेजेंट है, ये जो सेप्टम की बात करें, ये जो ब्लू कलर का सेप्टम दिखाई दे रहा होगा आपको यहाँ पे, इसकी अगर बात करें हम लोग तो ये क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे, it's called the nasal septum की बात करेंगे हम लोग यहाँ पे। नेजल सेप्टम जो है, ये जो है, इसकी बात करें हम लोग यहाँ पे, तो ये सेप्टम किससे बना हुआ है, इसी हाइलाइन कार्टिलेज से क्या है, ये फॉर्म है। तो एक एक पॉइंट हमने डिस्कस किया, मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट में। यहाँ पे साइनोवियल का मतलब होता है ओवम, ओवम के अंदर भी फ्लूइड होता है और जस्ट लाइक द ओवम, अगर ओवम के जैसा फ्लूइड प्रेजेंट है तो उसको बोलते हैं क्या, साइनोवियल बोलते हैं। और यहाँ पे लिक्विड यहाँ प्रेजेंट है, इसको कॉल द साइनोवियल फ्लूइड कह रहे हैं इसको हम लोग यहाँ पे, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट में। इलास्टिक कार्टिलेज कहाँ प्रेजेंट है? इलास्टिक कार्टिलेज प्रेजेंट दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे क्या, Auricles of external ear. Auricle का मतलब क्या है, ये पूरा का पूरा हमारा जो ईयर है उसके अंदर ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये जो कार्टिलेज दिखाई दे रहा है उसको क्या बोल रहे हैं, ऑरिकुलर कार्टिलेज बोलने का काम कर रहे हैं यहाँ पे। इसका क्या है, ये ऑरिकुलर कार्टिलेज है। ये पूरा का पूरा हमारे ईयर के अंदर का कार्टिलेज दिखाई दे रहा है, कितना सॉफ्ट है, अपने ईयर को आप मोड़ के देख सकते हैं अगल बगल। इसको क्या बोले, ऑरिकुलर कार्टिलेज बोल रहे हैं। एपिग्लॉटिस, एपिग्लॉटिस क्या है, हम यहाँ दिखाने की कोशिश करेंगे आपको। एपिग्लॉटिस फोकस करते हैं हम लोग यहाँ पे। एपिग्लॉटिस ये जो दिखाई दे रहा है कि एक पर्सन ने फूड इंटेक किया, इंटेक करने के बाद प्रॉपर उसको मैस्टिकेट किया और ये फूड क्या किया उन्होंने, क्या कर लिया, स्वालोड कर लिया। स्वालोड करने के समय ये जो फ्लैप दिखाई दे रहा है जो आपको नीचे की तरफ मूव किया हुआ है, ये ब्लॉक कर रहा है क्या, एक स्ट्रक्चर को जो ट्रैकिया के अंदर जाता है। अगर ये नीचे नहीं आता तो फूड हमारा इस ट्रैकिया के अंदर चला जाता, जो उसका प्लेस नहीं है। फूड को जाना कहाँ, इस पाइप के अंदर, जिसको क्या कह रहे हैं हम, क्या कह रहे हैं, फूड पाइप कहते हैं, इसोफेगस कहते हैं। तो एपिग्लॉटिस क्या करता है, ये बना हुआ है किससे, ये भी कार्टिलेज का बना हुआ है और ये क्लोज करता है क्या, ट्रैकिया को क्लोज करने का काम करता है। नाउ ऑडिटरी ट्यूब की बात करते हैं। ये हमारा क्या है, ये ऑडिटरी ट्यूब दिखाई दे रहा है यहाँ पे प्रॉपर, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको कार्टिलेज दिखाई दे रहा है। ये है ईयर कैनाल के अगल बगल जो बोनी स्ट्रक्चर्स है वहां पे कार्टिलेज जो प्रेजेंट है वो जो क्या कहला रहा है यहाँ पे, it's called the elastic cartilage. जो हमारा जो लैरिंग्स है उसके अंदर कई टाइप के कार्टिलेज प्रेजेंट हैं, उनमें से कुछ कार्टिलेज आपको ये दिखाई दे रहा है। हम बात करें यहाँ पे क्यूनिफॉर्म की बात कर रहे हैं तो ये देखिए बहुत छोटा सा कार्टिलेज यहाँ दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे। ये क्यूनिफॉर्म कार्टिलेज क्या है, ये बना हुआ है इससे इलास्टिक कार्टिलेज का एक क्या है एग्जाम्पल है। और भी कार्टिलेज दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, आर्टिनॉइड है यहाँ पे, कॉनिकुलेट है यहाँ पे, काफ़ी ढेर सारे कार्टिलेज यहाँ पे प्रेजेंट है। मूव करेंगे हम नेक्स्ट पे। <clears throat> ये डिटेल में दिया हुआ है यहाँ पे कि structures elastic cartilage, hyaline cartilage और फाइब्रस कार्टिलेज। फाइब्रस कार्टिलेज अब क्या देखते हैं हम यहाँ पे। फाइब्रस कार्टिलेज की बात करते हैं यहाँ पे। फाइब्रस कार्टिलेज कहाँ प्रेजेंट है, ये पैड के फॉर्म में प्रेजेंट है, कहाँ पे, नी ज्वाइंट में। और यहाँ देखिए ये कार्टिलेज यहाँ दिखाई दे रहा है आपको। यहाँ पे सराउंडिंग की बात करते हैं तो ये कार्टिलेज ये दिखाई दे रहा है यहाँ पे, दूसरा है between the pubic bones of the pelvis. Pelvis का मतलब ये होता है कि हमारी वेस्ट के रीजन वाली बोन, हमारे कमर की हड्डी, पेल्विक गर्डल कहते हैं उसको। और ये जो बोन्स यहाँ पे आके ज्वाइंट कर रही हैं, तो इनके बीच में जो ज्वाइंट है ये कहते हैं इसको हम लोग क्या कहते हैं इसको हम लोग फाइब्रो प्यूबिक सिम्फाइसिस। इस ज्वाइंट में जो दिखाई दे रहा है, यहाँ जो ज्वाइंट दिखाई दे रहा है आपको, this joint is called the fibrous cartilage का बना हुआ है, फाइब्रस ज्वाइंट है ये। ये ज्वाइंट फीमेल के अंदर रिलैक्स हो जाता है जब फीमेल प्रेगनेंसी के टाइम में होती है। जब ये प्रेगनेंसी के टाइम बेबी, बेबी को बर्थ होने का टाइम होगा तो ये काफ़ी क्या रिलैक्स हो जाता है, जिससे बर्थ कैनाल का जो प्लेस है वो क्या होता है, काफ़ी वाइड हो जाता है और बेबी का हेड आसानी से क्या होता है, मदर के बर्थ कैनाल से निकल के बेबी बाहर आ जाता है। ये इंपॉर्टेंट है कि प्यूबिक सिम्फाइसिस क्या है, ये रिलैक्स हो जाता है। ये रिलैक्स होता है एक हार्मोन की वजह से, इसको बोलते हैं क्या, relaxin hormone during puberty. Last है इंटरवर्टिब्रल डिस्क। इंटरवर्टिब्रल डिस्क क्या है, हम इसको फोकस करेंगे यहाँ पे। इंटरवर्टिब्रल डिस्क क्या है, यहाँ देखिए, ये आपकी क्या है, बैकबोन है। बैकबोन जो दिखाई दे रही है आपको, ये क्या बैकबोन की एक बोन को बोलते हैं क्या हम लोग, वर्टिब्रल कॉलम, वर्टिब्री बोलते हैं इसको। अब ये एक बै, एक बैकबोन के अगल बगल ये जो दोनों बोन्स आपस में फ्रिक्शन ना कर पाए, इसलिए यहाँ पे कार्टिलेज लगा हुआ है। इसी कार्टिलेज को क्या बोल रहे हैं हम लोग, क्या इंटरवर्टिब्रल डिस्क बोल रहे हैं। जिससे क्या होगा, ये बोन और ये बोन आपस में क्या करेगी, फ्रिक्शन नहीं कर पाएगी। पूरे बैकबोन में हर एक, हर एक वर्टिब्री के बीच में क्या होता है, ये प्रेजेंट होता है। मूव करेंगे हम लोग नेक्स्ट पे। अब बात करते हैं बोन्स के बारे में। बोन्स एक हमारा क्या है, एक इंपॉर्टेंट कनेक्टिव टिश्यू है। बोन्स, जिससे बोन्स की सेल्स को बोलते हैं हम लोग क्या, ऑस्टियोसाइट्स। बोन के अंदर एक प्रोटीन प्रेजेंट है, ओसिन प्रोटीन प्रेजेंट है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोन की अगर बात करें, बोन क्या है, कार्ट-, कार्टिलेज के कंपैरिजन में वो क्या है, नॉन फ्लेक्सिबल है। आगे हम और बात करते हैं यहाँ पे कि इसके अंदर क्या क्या और प्रेजेंट है, तो इसके अंदर इनऑर्गेनिक मिनरल्स प्रेजेंट है, सच लाइक सॉल्ट प्रेजेंट है, फॉस्फेट प्रेजेंट है, कार्बोनेट प्रेजेंट है, और क्या है, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम प्रेजेंट है। ये इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीजें क्या है, इंपॉर्टेंट है, आपको लर्न करना पड़ेगा। नाउ अब क्या क्या प्रेजेंट है उसके अंदर, बोन्स के अंदर, हम डिटेल में डायग्राम के थ्रू देखेंगे। ये है लैमली, लैमली में दिखाऊंगा आपको अभी, हैवर्सियन कैनाल और हैवर्सियन सिस्टम क्या होता है, वॉल्कमैन्स कैनाल क्या होता है। आगे हम देखते हैं कैनोकिली क्या होता है। ये सारी चीजें आपको क्लियर होंगी अभी नेक्स्ट स्लाइड में। देखते हैं हम यहाँ पे जो बोन सेल का फॉर्मेशन हो रहा है, वो बोन सेल फॉर्म किससे होती है, बोन सेल को फॉर्म करने वाली सेल होती है, हम बोलते हैं ब्लास्ट। जिस भी सेल की लास्ट में क्या होगा, ब्लास्ट लगा होगा, टर्म ब्लास्ट होगा। इसका मतलब क्या है कि ये सेल्स फॉर्म करने वाली सेल होगी, ये सेल कुछ ना कुछ क्या करेगी, फॉर्म करेगी। क्लियर है? इसका सीक्वेंस देखते हैं हम लोग यहाँ पे।
तो ये ऑस्टियोजेनिक सेल है। इस सेल से क्या होता है, ऑस्टियोब्लास्ट का फॉर्मेशन होता है और ये ऑस्टियोब्लास्ट क्या होती है, मॉडिफाई हो जाती है, डिफ्रेंशिएट हो जाती है ऑस्टियोसाइट्स के अंदर। क्लियर है? ये सेल्स दिखाई दे रही है ऑस्टियोक्लास्ट। ऑस्टियोक्लास्ट का मतलब क्या होता है, इन सेल्स के पास ये काफी बड़ी सेल्स होती हैं और ये क्या करती हैं, इस बोन को अपने अंदर से एंजाइम्स निकालती हैं और बोन्स को क्या करती हैं, गलाने का काम करती हैं। इनको कहते हैं बोन ईटिंग सेल्स। तो फंक्शन क्या है इनका, रीअब्जॉर्प्शन काम है, डिस्ट्रक्शन आप क्या है, बोन मैट्रिक्स का काम है। बोन जो हमारा है वो कैल्शियम का बैंक है, कैल्शियम का स्टोर हाउस है। अगर कैल्शियम की कमी होगी तो यही ऑस्टियोक्लास्ट सेल्स क्या करेंगी, यहाँ से कैल्शियम निकालेंगी, ब्लड में क्या करेंगे, रिलीज करने का काम करेंगी और ब्लड के अंदर जो हमारे बॉडी के अंदर कैल्शियम की कमी है वो क्या करेगी, रिलीज करेगी। जैसे हमें पैसे की जब कमी होती है तो बैंक से जाके पैसा निकालते हैं। ये सारी सेल्स हमने देखा यहाँ पे। अब हम बात करते हैं ऑस्टियोसाइट्स की। ये जो आपको दिखाई दे रहा है येलो कलर की जो सेल्स दिखाई दे रही है, ये टोटल क्या है, एक ऑस्टियोसाइट है, एक बोन सेल है। अब ये बोन सेल कहाँ प्रेजेंट है, यहाँ देखना है। ये बोन सेल से निकल रही है कुछ, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन इसकी है, ऐसे जाके ऐसे बनी हुई है। इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पतले से प्रोसेस को हम बोलते हैं क्या, कैनालिक्यूली। एक कैनाल की तरह बनी हुई है, इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बनी हुई है, सारा का सारा साइटोप्लाज्म इसके अंदर मूव करने का काम करता है। तो क्या बोलते हैं इसको हम लोग, कैनिक्यूली। और फोकस आपको यहाँ ये करना है कि जो कैनिक्यूली है इसके अगल बगल क्या है, इसके अगल बगल आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्या है, ये, ये पूरा का पूरा लाइट ब्लू कलर में दिखाई दे रहा है एरिया यहाँ पे। ये एक क्या है, एक एम्प्टी स्पेस है, ये एम्प्टी स्पेस है यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको यहाँ ब्लू कलर का। और इस एम्प्टी, एम्प्टी स्पेस को हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, इसको भी क्या बोलेंगे हम लोग, यहाँ क्या बोलेंगे इसको, लैक्यूना बोलेंगे यहाँ पे। तो लैक्यूना के अंदर कितनी सेल्स दिखाई दी आपको, एक बोन सेल दिखाई दी। ये कार्टिलेज में कितनी दिखाई दे रही थी, 1 से 4 दिखाई दे रही थी यहाँ पे। क्लियर है? हम देखते हैं यहाँ पे, यहाँ क्लियर दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ देखिए this is called the lacuna. Lacuna का मतलब क्या, वही एम्प्टी स्पेस जिसके अंदर क्या है, ये बोन सेल क्या है, प्रेजेंट दिखाई दे रही है आपको यहाँ पे। तो अगर क्वेश्चन आता है कि ऑस्टियोसाइट्स किसके अंदर प्रेजेंट होती है, तो बोलेंगे क्या, लैक्यूना के अंदर प्रेजेंट होती है। और हर एक लैक्यूना के अंदर देखा जाए यहाँ पे तो इसका प्रोटोप्लाज्मिक प्रोसेस यहाँ निकला हुआ है, जिसमें पूरा का पूरा साइटोप्लाज्म क्या करता है, इसके अंदर मूव करता है। दूसरी सेल जो होगी बोन की, उसका भी ये जो प्रोटोप्लाज्मिक प्रोसेस है वो क्या करेगा, इस लैक्यूना के थ्रू आपस में क्या करेंगे, ये कनेक्ट हो जाएंगे, जिससे क्या हो जाएगा, एक बोन से, एक बोन सेल से दूसरे बोन तक सेल तक क्या होगा, आपस में ट्रांसपोर्टेशन हो जाएगा। जैसे प्लांट सेल के अंदर प्लाज्मा डेस्मेटा क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट करने का काम करते हैं, एनिमल सेल के अंदर डेस्मोसोम्स ट्रांसपोर्ट करने का काम करते हैं। मूव करते हैं हम नेक्स्ट की तरफ।
अब ये देखिए, ये है एक ऑस्टियोब्लास्ट सेल। इससे क्या हो गया, यहाँ पे ये कनेक्ट दिखाई दे रही है, यहाँ पे इसका ये प्रोटोप्लाज्मिक प्रोसेस है। अब आपस में देखिए यहाँ पे ये प्रोटोप्लाज्मिक प्रोसेस आपस में कनेक्ट हो गया, इस सेल का मटेरियल इस सेल के पास पहुँच गया, इससे क्या होगा, ये पहुँच जाएगा। ये सेल यहाँ पे आपस में कनेक्टेड दिखाई दे रही है यहाँ पे। तो हर एक लैकुना के अंदर जो छोटे-छोटे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं आपको प्रोसेस दिखाई दे रहे हैं, उनके थ्रू क्या हो रहा है, ये पहुँच जा रहा है। अब ये दिखाई दे रहा है क्या, कैनाकुली स्मॉल कैनाल है ये, जो क्या करती है अपने अंदर क्या करती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को जो वन बोन सेल का कनेक्शन है वो एक दूसरे बोन सेल से क्या करती है, कनेक्ट करने का काम करती है, और ट्रांसपोर्ट क्या करती है, मटेरियल्स को। अब इस सेल से एक बोन सेल ये है, दूसरी बोन सेल ये है, इस ये कैनाकुली के थ्रू क्या करेगी, ये अपने मटेरियल को क्या करेगी, ट्रांसपोर्ट करेगी, और ये क्या करेगी, यहाँ से रिसीव कर सकती है। मूव करते हैं हम नेक्स्ट की तरफ। ये दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे कि ये दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे एक स्ट्रक्चर दिखाई दिया, ये क्या है, कैनाकुली है। उसके अंदर कैसे ये प्रोटोप्लाज्मिक प्रोसेस आ रहा है और दूसरे सेल से यहाँ पे देखिए कनेक्ट हो रहा है। यहाँ पे ये लाइट ऑलमंड कलर का दिखाई दे रहा होगा आपको यहाँ पे, ये जो पाइप लाइट ऑलमंड कलर का है, ये मैंने दिखाने की यहाँ कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे आपस में क्या है कनेक्टेड यहाँ पे दिखाई दिया आपको यहाँ पे। तो एक लैकुना ये हो गया, आपस में जो कनेक्शन है वो किसके थ्रू हो रहा है, कैनालिकुली के थ्रू हो रहा है। तो दो कैनाल क्या कर रही हैं आपस में इस ऑस्टियोसाइट्स को इस ऑस्टियोसाइट से क्या कर रही हैं, कनेक्ट करने का रोल प्ले कर रही हैं। इस टाइप का पूरा का पूरा बोन का स्ट्रक्चर प्रेजेंट है। देखते हैं हम लोग यहाँ पे, ये बोन है पूरी की पूरी बोन, ये पूरा का पूरा दिखाई दे रहा है स्ट्रक्चर। यहाँ से इसको क्या बोलते हैं हम लोग, डायाफाइसिस बोलते हैं। ये जो एरिया देखिए यहाँ इंपॉर्टेंट एरिया दिखाई दे रहा है, ये स्पॉन्जी बोन के अंदर रेड बोन मैरो प्रेजेंट दिखाई दे रही है। इसी रेड बोन मैरो के अंदर जितनी भी टाइप की ब्लड सेल्स होती हैं, वो आरबीसी हो, वो डब्ल्यूबीसी हो, वो आरबीसी हो, वो डब्ल्यूबीसी हो, वो हमारी प्लेटलेट्स हो जिनको थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं, सारी टाइप की सेल्स जो क्या होती हैं ये इसी रेड बोन मैरो के अंदर फॉर्म होती है। इसी के नीचे आपको दिखाई देगा यहाँ पे क्या, ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, यहाँ दिखाई दे रहा है येलो बोन मैरो। ये फैट एडिपोज टिश्यू यहाँ डिपॉजिट कर गया तो क्या कहते हैं उसको, येलो बोन मैरो कहते हैं। और ये ओल्ड पर्सन्स में ज़्यादा होता है, यंग पर्सन्स में क्या होता है, इसका अमाउंट कम होता है। जैसे एज बढ़ती रहेगी येलो बोन मैरो का जो वो परसेंटेज है वो भी क्या होगा, वो इंक्रीज करता रहेगा। आगे मूव करते हैं हम लोग यहाँ पे, ये जो अपर पोर्शन दिखाई दिया, इसके अंदर यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर है इसका एक साइड का पोर्शन, इसके एक साइड का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे, जो बोन का आउटर कवरिंग है उसको क्या बोल रहे हैं हम लोग? पेरीऑस्टियम। पेरिफेरी प्रेजेंट है, क्या बोले इसको? पेरीऑस्टियम। अंदर का स्ट्रक्चर क्या बोलेंगे इसको हम लोग? क्या? एंडोऑस्टियम। नेम से लग रहा है क्या? एंडो, इनसाइड, पेरी, पेरिफेरी पे। आगे देखते हैं हम लोग यहाँ पे। अब ये बोन का हमने साइड में, सेंटर में तो क्या हो गया यहाँ पे मेन कैविटी दिखाई दे रही है आपको यहाँ पे। अगर हम साइड की बात करते हैं तो बोन के हम सेंटर वाला पार्ट की बात नहीं कर रहे, यहाँ साइड की बात कर रहे हैं। इसको हमने क्या किया, यहाँ दिखाया है जूम करके। क्या दिखाई दिया आपको यहाँ पे? तो ये जो बोन्स हैं इसके अंदर ऐसे राउंड राउंड आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, दिखाई दे रहे होंगे यहाँ पे। यहाँ देखिए राउंड राउंड स्ट्रक्चर्स। इस पूरे एक राउंड स्ट्रक्चर को बोलते हैं क्या? ऑस्टियन। इसको मगर क्या करेंगे हम लोग देखेंगे इस डिटेल में, तो हर एक ऑस्टियन के अंदर दिखाई दे रही दो चीजें दिखाई दे रही हैं आपको। हम इसको और आगे डिटेल में बताएंगे कि ऑस्टियन के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ पे फोकस करते हैं। अब ये क्या हो गया, एक ऑस्टियन हो गया। इस ऑस्टियन के अंदर ये देखिए एक सिंगल सेल दिखाई दे रही है, एक लैक्यूना हो गया। लैक्यूना के अंदर क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे? लैक्यूना है। लैक्यूना के अंदर क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको? एक ऑस्टियोसाइट दिखाई दे रही है जो इस कैनोक्यूली के थ्रू क्या कर रही है, अपने प्रोटोप्लाज्मिक प्रोसेस को आगे निकाल रही है। यहां देखते हैं हम लोग यहाँ पे इसका जो सेंट्रल वाला पार्ट है क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये पूरी की पूरी सरफेस एरिया दिखाई दे रहा है, यहाँ पे सराउंडिंग एरिया दिखाई दे रहा है आपको, ये सराउंडिंग एरिया दिखाई दे रहा है। इसी के अंदर क्या है, ये बोन मैट्रिक्स है। इस बोन मैट्रिक्स में क्या होगा, कैल्शियम होगा, मैग्नीशियम होगा, फॉस्फेट होगा, सारी सारी चीजें प्रेजेंट है। अब इस सेंटर में क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ देखिए ये दिखाई दी आपको एक नर्व दिखाई दी, आर्टरी दिखाई दी यहाँ पे, और यहाँ क्या दिखाई दे रहा है देखिए, ये दिखाई दिया आपको यहाँ पे वेन दिखाई दी, और ये क्या लिम्फेटिक वेसल, सारी चीजें प्रेजेंट हैं इसके अंदर। इस सेंटर वाले कैविटी को जिसके अंदर ये सब चीज प्रेजेंट हैं, इन्हीं को हम क्या कहते हैं, हैवर्शियन चैनल कहते हैं या हैवर्शियन कैनाल कहते हैं। ये हर एक ऑस्टियन के अंदर, हर एक ऑस्टियन के अंदर आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे मैंने तीन ड्रॉ किया। हर एक ऑस्टियन के अंदर सेंटर में जो कैनाल प्रेजेंट है, जो जिसके अंदर आर्टरी है, जिसके अंदर ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है, जिसके अंदर नर्व प्रेजेंट है, जिसके अंदर लिम्फेटिक वेसल प्रेजेंट है, हर के अंदर एक सेंटर में यहाँ कैविटी दिखाई दे रही है, और हर एक सेंटर की कैविटी क्या कहलाती है, हैवर्शियन कैनाल कहलाती है। अब देखिए यहाँ पे एक हैवर्शियन कैनाल ये दिखाई दी और एक हैवर्शियन कैनाल ये दिखाई दी। दोनों हैवर्शियन कैनाल को अंदर जो आर्टरीज हैं ये यहां से लेके एक दूसरे ऑस्टियन तक, यहां से लेके एक दूसरे ऑस्टियन तक ऐसे कनेक्टेड हैं। इन ट्रांसवर्स कनेक्शन को ही हम क्या कहते हैं, वॉल्क्समैन कैनाल कहते हैं। क्या बोले इनको हम, वॉल्क्समैन कैनाल कह रहे हैं। यहां देखिए ये दो हैवर्शियन कैनाल हो गए यहाँ पे, इनको जो जोड़ने वाला ट्रांसवर्स सेक्शन दिखाई दे रहा है ये क्या है, हैवर्शियन सिस्टम है यहाँ पे, वर्टिकल वाले हैवर्सियन सिस्टम है, इनको जोड़ने वाला क्या है यहाँ पे, वोल्क्समैन कैनाल है। यहाँ देखते हैं, रीड करते हैं इसको हम लोग। Volkmann's canal can canals are horizontal connections between the two Haversian canals. Through this connection क्या चीजें पास हो रही हैं, ये सारी चीजें जो यहाँ प्रेजेंट थी, ये सारी चीजें पास हो रही हैं। यहाँ पे आर्टरी जा रही है, वेन जा रही है, लिम्फेटिक वेसल्स जा रही है, ब्लड कैपिलरी जा रही है, सारी चीजें यहाँ पे जा रही हैं। यहाँ पे क्लियर है। अब यहाँ देखते हैं हम लोग, यहाँ देखिए ये दो ऑस्टियन दिखाई दिया आपको, इनके बीच में जो कनेक्शन दिखाई दे रहा है this called the Volkmann canal कह रहे हैं इसको। साइंटिस्ट के नेम पे यहाँ प्रेजेंट है, यहाँ पे वोल्क्समैन कैनाल कह रहे हैं इसको हम लोग। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है हम ब्लड के बारे में पढ़ेंगे। ब्लड को क्या कहते हैं, लिक्विड टिश्यू कहते हैं, लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं। ब्लड में आपको दिखाई दे रहा है ये आरबीसी, जिसको कहते हैं रेड ब्लड सेल्स, ये रेड बोन मैरो में फॉर्म होती है। इसे कह रहे हैं कि हम लोग प्लेटलेट्स, जिसे हम दूसरा नाम कहते हैं क्या, थ्रोम्बोसाइट्स। और ये फॉर्म होती है एक बड़ी सी सेल से, जिसे कहते हैं क्या, मेगा कैरियोसाइट कहते हैं। उसी से ये थ्रोम्बोसाइट क्या होती है, फॉर्म होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि थ्रोम्बोसाइट फॉर्म किससे होती है। सारी सेल्स फॉर्म कहां पे होंगी, तो बोन मैरो के अंदर फॉर्म होंगी। ये जो आरबीसी है इसके अंदर मिलियंस ऑफ क्या है आपको दिखाई दे रहा है कि यहां पे हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है। ये जो हीमोग्लोबिन है ये फोर ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को कंटेन कर सकता है। One haemoglobin molecule carry the four oxygen molecule. Carry कहां होता है, ये आपको हिम ग्रुप दिखाई दे रहा है सब। देखिए हिम ग्रुप यहाँ पे है, हिम ग्रुप यहाँ पे है, हिम ग्रुप यहाँ पे। हर एक हिम ग्रुप से क्या होगा, एक O2 का मॉलिक्यूल क्या होगा, इससे क्या होगा, यहाँ पे अटैच हो जाता है। ये अटैचमेंट टेम्पोररी कहलाता है, परमानेंट ये क्या होता है, अटैचमेंट नहीं होता है। एक चीज हम और फोकस कराना चाहेंगे आपको यहाँ पे, फोकस करिए यहाँ पे। ये जो हीमोग्लोबिन प्रोटीन है ये एक क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर का प्रोटीन है। ये इसके अंदर टू अल्फा चेन्स प्रेजेंट होते हैं, one alpha chain this and other is this, two हो गया यहाँ पे। और टू बीटा चेन्स क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन आता है कि हाउ मेनी अल्फा चेन्स, तो कहेंगे two, how many beta chains, तो कहेंगे यहाँ पे टू। टोटल मिला के कितने चेन्स प्रेजेंट हो गए यहाँ पे, ये पूरे के पूरे चेन्स जो हैं ये प्रोटीन के बने हुए हैं। आप जानते ही हैं कि हीमोग्लोबिन क्या है। हीमोग्लोबिन में हिम क्या हो गया यहाँ पे, एक, एक आयरन कंटेनिंग पिगमेंट हो गया, और ग्लोबिन जो है वो क्या है, प्रोटीन है। अब यहाँ पे दिखाई दिया ये आयरन यहाँ पे क्या है, फिक्स है, ये आपको आयरन दिखाई दे रहा है। कहा जाता है कि आयरन से ही हीमोग्लोबिन बनता है, आयरन खाना चाहिए, तो आयरन क्यों खाना चाहिए, देखिए यहाँ पे ये आयरन का क्या है, Fe2 स्टेट है, इसी से क्या होता है, Fe2 से क्या होता है, हीमोग्लोबिन बनता है, Fe3 से हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन नहीं होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा आप यहाँ पे। एक आरबीसी क्या करती है, मिलियंस ऑफ क्या करती है, हीमोग्लोबिन कंटेन करती है।
हम मूव करते हैं नेक्स्ट की तरफ। बात करते हैं हम लोग डब्ल्यूबीसी के बारे में। डब्ल्यूबीसी क्या होता है? दो टाइप का होता है, एक को कहते हैं क्या ग्रेनुलोसाइट्स, एक को कहते हैं एग्रेनुलोसाइट्स। ग्रेनुलोसाइट्स कहने का मतलब यह है कि इसके अंदर थ्री टाइप की डब्ल्यूबीसी प्रेजेंट होगी, इसमें क्या होगा टू टाइप्स की। ग्रेनुलोसाइट्स क्यों कह रहे हैं, अगर फोकस करें आप इसको, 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 तो सब में आपको ग्रेन्स दिखाई देंगे। ये ग्रेन्स हैं इसलिए क्या बोल दिए उनको ग्रेनुलोसाइट्स बोल दिए। क्वेश्चन ये आता है कि ग्रेनुलोसाइट्स में कौन कौन सी सेल्स आती हैं, तो यहाँ पे न्यूट्रोफिल्स जिनका नंबर क्या होता है सबसे अधिक होता है, ये है इस्नोफिल्स, इनका नंबर क्या होता है वन टू परसेंट होता है। ये बेसोफिल्स, इनका नंबर क्या होता है बहुत ही कम होता है। अगर आप जानना चाहें तो बी का मतलब मान लीजिए बहुत कम वाला, बहुत कम वाली सेल्स, ई का मतलब मान लीजिए एक दो परसेंट सेल, एन का मतलब मान लीजिए नंबर वन सेल परसेंटेज में। ग्रेनुलोसाइट्स क्या है, ये दो टाइप की हैं, एक को बोलने क्या मोनोसाइट्स, एक को बोलने क्या लिम्फोसाइट्स। जो मोनोसाइट्स है वो लार्जेस्ट सेल है, काफी बड़ी सेल दिखाई दे रही कंपेयर में। तो डब्ल्यूबीसी क्या है, ये सबसे लार्जेस्ट सेल है। इसको हम ऐसे याद रखते हैं, एम का मतलब मान लेते हैं क्या मैक्रो, मैक्रो सेल है। इन सब में क्या है, एम का मतलब क्या हो गया मैक्रो, मैक्रो माने क्या सबसे बड़ी सेल है ये। अगर क्वेश्चन आ जाता है कि कौन सी डब्ल्यूबीसी की लाइफ सबसे अधिक है, तो एल का मतलब क्या हो गया यहाँ पे लाइफ, काफी ज्यादा इसकी लाइफ होती है यहाँ पे, तो ये क्या लिम्फोसाइट हो गई यहाँ पे। ये हम आगे मूव करते हैं हम लोग यहाँ पे। जो डब्ल्यूबीसीज हैं इनका क्या है एक स्पेशल रोल दिखाई दे रहा है, हमने देख लिया यहाँ पे कि ग्रेनुलोसाइट्स कौन कौन सी हैं और एग्रेनुलोसाइट्स कौन कौन सी। तो यहाँ हम देखेंगे आपकी जो न्यूट्रोफिल्स है इनके अंदर क्या दिखाई दे रहा है, थ्री, थ्री टू सेवन लोब्स दिखाई दे रहे हैं और इनका रोल क्या है, फैगोसाइटिक है, ये बैक्टीरिया को इनगल्फ कर सकती है। उसी नीचे बेसोफिल दिखाई दे रहा है यहाँ पे, तो बेसोफिल जो है एग्जैक्टली सिमिलर होती है, हमने जो पढ़ा था मास्ट सेल पार्ट वन में, उसके एग्जैक्टली होती है। क्वेश्चन आता है कि बेसोफिल टिश्यू के किस सेल के एग्जैक्टली होती है, तो basophil is equal to the mast cell, mast cell is equal to the basophil. क्यों? क्योंकि ये सारा चीज मास्ट सेल भी सिक्रीट करती थी और बेसोफिल भी कर रही है, हेपेरिन भी निकाल रही थी, हिस्टामाइन भी निकाल रही थी और सेरोटोनिन भी निकाल रही थी। इसके अंदर एस शेप का न्यूक्लियस यहाँ पे पाया जाता है। इस्नोफिल की बात करें तो इनका नंबर क्या है, काफी कम है और ये क्या करती हैं, इन्फेक्शन के थ्रू क्या करती हैं, इनका नंबर क्या होता है, इंक्रीज कर जाता है। कई लोग बोलते हैं कि मुझे इस्नोफीलिया हो गया। इस्नोफीलिया का मतलब क्या, उनके बॉडी में जब अगर इन्फेक्शन हुआ है तो ये बढ़ गई है। अगर इस्नोफिल बढ़ी है तो इसका एक सिंपल मीनिंग ये निकलता है कि आपके बॉडी में इन्फेक्शन हुआ है। मोनोसाइट्स के बारे में मैंने बताया कि ये क्या है, लार्जेस्ट सेल है, लार्जेस्ट सेल दिखाई दे रही है यहाँ पे आपको। यहाँ पे इसमें बीन शेप का क्या होता है, न्यूक्लियस क्या होता है, प्रेजेंट होता है। ये दिखाई दे रहा है बीन शेप का न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है। ये भी क्या है, फैगोसाइटिक सेल्स होती हैं। ये दिखाई दे रहा है लिम्फोसाइट्स, ये प्रोवाइड करती है इम्यूनिटी को और लॉन्ग इसकी लाइफ क्या होती है, काफी ज्यादा होती है। बाकी सेल्स की तो लाइफ क्या है, कम है। डब्ल्यूबीसी जो है एक ऐसी टाइप की सेल्स हैं जो अपना शेप कभी भी क्या कर सकती हैं, चेंज कर सकती हैं। इसीलिए कहते हैं कि इनको क्या कहते हैं, ये अमीबा की तरह दिखने वाली सेल्स हैं, ये अपना शेप कभी भी चेंज कर सकती हैं। इनका शेप क्या होता है, डेफिनेट नहीं होता है, फिक्स्ड नहीं होता है, डेफिनेट शेप नहीं होता है। मूव करते हैं नेक्स्ट पे हम लोग यहाँ पे।
ये दिखाई दिया आपको अल्ट्रास्ट्रक्चर मोनोसाइट्स का, इस्नोफिल का, बेसोफिल का, न्यूट्रोफिल्स का, लिम्फोसाइट्स का। ये क्या है? ब्लड सेल्स हैं। लिम्फोसाइट भी क्या होती हैं? दो टाइप की होती हैं, टी लिम्फोसाइट्स और बी लिम्फोसाइट्स। दोनों बनती हैं रेड बोन मैरो में। ये जाके मैच्योर होती है, हार्ट के पास एक ग्लैंड होती है थाइमस में, इसलिए बोलते हैं इसको टी लिम्फोसाइट्स। और ये बोन मैरो में ही मैच्योर हो जाती है, इसलिए बोलते हैं इसको हम लोग क्या, बोन मैरो वाली सेल बी लिम्फोसाइट्स। परसेंटेज यहाँ दिया हुआ सबका कि हमारे आरबीसी का परसेंटेज कितना है, देखा जाए तो 4.5 से 5 मिलियन। ल्यूकोसाइट्स का अमाउंट काफ़ी कम होता है, 1000 में होता है, 6000 टू 8000 पर एम एम क्यूब में होता है। इनका परसेंटेज देखिए, सबसे अधिक दिखाई दे रही है आपको क्या यहाँ पे न्यूट्रोफिल्स, सबसे कम दिखाई दे रही है यहाँ पे क्या आपको बेसोफिल, बी का मतलब बहुत कम, एन का मतलब नंबर वन। आगे मूव करते हैं, इसके बाद हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्या इस्नोफिल्स की बात मैंने किया था, काफी कम होती हैं, वन टू परसेंट यहाँ दिखाई दे रहा है आपको। यहाँ पे प्लेटलेट्स का नंबर देखते हैं, 1.5 से 3.5 लाख तक होता है पर एम एम क्यूब में होता है। लिम्फोसाइट्स 20 से 35% होती हैं। ये मोनोसाइट लार्जेस्ट हैं, इसलिए इनका नंबर भी कम दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्या सिक्स टू एट परसेंट। ऐसे हम इन, इन नंबर को आप याद रखेंगे, एग्जाम में कभी-कभी न्यूट्रोफिल्स का परसेंटेज और बेसोफिल का परसेंटेज क्या होता है, जनरली क्या होता है पूछा जाता है, क्योंकि इनका नंबर क्या होता है काफ़ी सबसे ज़्यादा है ये, और ये सबसे क्या है कम है। मूव करेंगे नेक्स्ट पे हम लोग प्लाज्मा की बात करते हैं। प्लाज्मा क्या है, प्लाज्मा के अंदर क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट होती हैं। तो प्लाज्मा दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे। ब्लड हम क्या किया, हमने क्या किया, ऑब्टेन किया, सिरिंज से ब्लड को निकाला। ब्लड को निकालने के बाद उसको क्या कर दिया हमने, सेंट्रीफ्यूज मशीन में क्या किया, मूव कराया। तो ये जो स्ट्रॉ कलर का फूड मिल रहा है, लिक्विड कह रहा है, मिल रहा है, इस लिक्विड के अंदर ये क्या कहते हैं, इसको प्लाज्मा कहते हैं। ये प्लाज्मा के अंदर क्या क्या चीज प्रेजेंट है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ग्लूकोज है, अमाइनो एसिड है, प्रोटीन्स है, मिनरल्स है, विटामिन्स है, हार्मोन्स है, वेस्ट मटेरियल है, लेकिन कोई भी ब्लड सेल प्रेजेंट नहीं है। इसके अंदर कोई भी क्या है, ब्लड सेल प्रेजेंट नहीं है। तो जो लिक्विड पोर्शन है ब्लड का, उसे क्या कहते हैं हम, प्लाज्मा कहते हैं। यहां दिखाई दे रहा है आपको सीरम। सीरम क्या होता है, ब्लड क्लॉट करने के बाद जो लिक्विड बचता है इस टेस्ट ट्यूब में, उसे हम सीरम कहते हैं। इस सीरम के अंदर फाइब्रिनोजेन नहीं होता है, फाइब्रो, फाइब्रिनोजेन की बात कर रहे हैं, जो एक क्लॉटिंग प्रोटीन है, वो क्या होता है, एब्सेंट होता है। क्वेश्चन आता है कि सीरम के अंदर क्या नहीं होता है, तो सीरम क्या, सीरम जो है एग्जैक्टली क्या है, प्लाज्मा की तरह है। प्लाज्मा के अंदर फाइब्रिनोजेन प्रेजेंट होता है, लेकिन सीरम के अंदर क्या है, ये फाइब्रिनोजेन प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि ये फाइब्रिनोजेन क्या हो गया, सारा का सारा ब्लड को क्लॉट करने में क्या हो गया, इस्तेमाल कर लिया गया। यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये कि सीरम के अंदर कौन सा प्रोटीन प्रेजेंट नहीं है, तो ब्लड को क्लॉट करने वाला प्रोटीन यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। मूव करते हैं नेक्स्ट पे हम।
आगे आता है लिम्फेटिक सिस्टम की बात करते हैं हम लोग। लिम्फेटिक सिस्टम जो है वो कंटेन करता है प्लाज्मा लाइक फ्लूइड को। ये फ्लूइड कैसे निकल के बाहर आया, देखिए, ये आर्टरी से क्या हो गया, ब्लड का फ्लो हुआ। आर्टरी का जब फ्लो होता है तो आर्टरी पहुंचाती है कहां पे, कन्वर्ट हो जाती है किसमें, कैपिलरी के अंदर। तो यहां पे क्या हो गया, कैपिलरी का पोर्शन आ गया जो स्काई ब्लू कलर का दिखाई दे रहा है। ये कैपिलरी से चीजें क्या हो गई, निकल के बाहर आई, सराउंडिंग सेल्स में सेल्स दिखाई दे रही हैं। जो भी फूड मटेरियल निकल के बाहर आया है वो कहलाने लगा क्या यहाँ पे, प्लाज्मा। सेल्स के अगल बगल क्या होता है, लिक्विड होता है, इसे क्या कहते हैं, टिश्यू फ्लूइड कहते हैं। जो टिश्यू फ्लूइड है उसके अंदर क्या हो गया, कैपिलरी से निकल के सारा का सारा फूड क्या हो गया, प्रेजेंट हो गया। अब ये टिश्यू फ्लूइड क्या है, जो सेल के सराउंडिंग में प्रेजेंट है, इसको एक दूसरे कैपिलरी के थ्रू हम क्या करती है, बॉडी क्या करती है, ले जाके वेन में क्या करती है, ड्रेन कर देती है। ये ब्लू वाली क्या है, वेन दिखाई दे रही है आपको, क्लियर है। तो ये जो ड्रेन किया जाए, जो भी फूड निकल के बाहर आया, देखिए एरो दिखाई दे रहा है, निकल के बाहर आ रहा है यहाँ पे, सेल्स के पास पहुंचेगा फूड, सेल्स जो भी वेस्ट निकालेंगी, जो भी लिक्विड निकालेंगी, सारा का सारा लिक्विड एंटर कर जाएगा इस लिम्फेटिक वेसल्स के अंदर एंटर कर जाएगा। अब ये लिम्फेटिक वेसल्स के अंदर एंटर कर गया, ये जो राउंड राउंड स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है इसको कहते हैं क्या, क्या हम लोग बोलते हैं, लिम्फेटिक नोड बोलते हैं। इन्हीं नोड के अंदर लिम्फोसाइट्स क्या होती हैं, प्रेजेंट रहती हैं। आगे मूव करते हैं हम लोग, यहाँ पे दिखाई दे रहा है यहाँ पे कि ये लिम्फेटिक डक्ट है, ये क्या हो गया, लिम्फेटिक नोड दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे। लिम्फेटिक नोड्स के थ्रू क्या हो रहा है, जो ब्लड यहाँ निकला था, ब्लड से जो सारा कंपोनेंट निकले थे यहाँ पे, देखिए कैपिलरी बेड कहते हैं इसको, वो सारा का सारा फूड पहुंचा था कहाँ पे, टिश्यू फ्लूइड में। और ये सारा का सारा टिश्यू फ्लूइड क्या हो गया, ग्रीन कहाँ मूव कर गया, मूव कर गया इनसाइड द लिम्फेटिक कैपिलरी में, जो ग्रीन कलर का दिखाई दे रही है। और ये धीरे धीरे क्या हो गया, अल्टीमेटली देखिए कहाँ पहुंचता जा रहा है ये, अल्टीमेटली क्या हो गया, ये पहुंच गया, सारा का सारा ड्रेन होके पहुंच गया कहाँ पे, ये वेन के अंदर पहुंच गया। और वेन से क्या हो गया, फिर से क्या हो गया, ब्लड में, हार्ट में क्या हो गया, ये पहुंच गया। तो जो भी कंपोनेंट कैपिलरी से निकल के बाहर आया था, सेल्स के पास गया था, सेल्स में जो वेस्ट था वो सारा का सारा क्या हो गया, फिल्टर वेस्ट क्या हो गया, फिर से क्या हो गया, वेन को क्या कर दिया, सप्लाई कर दिया। इस लिम्फेटिक सिस्टम को हम बोलते हैं मिडिल मैन। आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये कितने अच्छी तरीके से इन दोनों को कनेक्ट करने का काम कर रहा है, इन दोनों के बीच में प्रेजेंट है ये, इसको बोलते हैं क्या, मिडिल मैन, जो क्या करता है, ड्रेन कर रहा है सारा का सारा वेस्ट और टिश्यू फ्लूइड को ले आके फिर से वेनस सिस्टम में मिलाने का काम कर रहा है। इस लिम्फेटिक फ्लूइड में ब्लड सेल्स प्रेजेंट होती हैं, white blood cells, RBC present नहीं होती है। हम बात करेंगे मसल्स के बारे में। हमारे पास क्या है, तीन टाइप की मसल्स हैं, स्मूथ मसल्स, कार्डियक मसल्स और स्ट्राइटेड मसल्स। स्ट्राइटेड मसल्स को हम क्या बोलते हैं, यहाँ बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं कि स्केलेटल मसल बोल सकते हैं, क्योंकि हमारे क्या होती है, बॉडी के अंदर बोन से अटैच होती है। स्मूथ मसल्स जो होती हैं वो इनवॉलेंट्री नेचर की होती हैं, हमारे कहने पे मूवमेंट नहीं करती हैं। ये डायरेक्ट क्या करती है, हमारे नर्वस सिस्टम के मूवमेंट पे करती हैं। इनका जो सेल्स का शेप होता है वो क्या होता है, स्पिंडल सेल शेप का होता है, ये इस टाइप का शेप होता है शेप।
ये इनके ऊपर कोई बैंड नहीं दिखाई देता, इसलिए क्या बोलते हैं इसको हम लोग नॉन स्ट्रेटेड बोलते हैं। और ये क्या करती हैं, यूनी न्यूक्लिएट फाइबर्स होते हैं, एक सेल के अंदर एक न्यूक्लियस यहाँ पे पाया जाता है। कार्डियक मसल्स पाई जाती है हमारे हार्ट के अंदर, सिर्फ और सिर्फ हार्ट के अंदर पाई जाती है। ये भी क्या है, इनवॉलेंट्री है, हमारे कहने पे इसके अंदर कोई भी मूवमेंट नहीं होता। ये हमारा ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम खुद क्या करता है, इसको कंट्रोल कराने का काम करता है। कंडीशन यहाँ पे ये है कि ये सारी की सारी सेल्स क्या होती हैं, ब्रांच होती हैं। ब्रांच होने के साथ साथ इनके अंदर न्यूक्लियस जो है वो क्या है, सिंगल प्रेजेंट होता है। जो स्केलेटल मसल्स है वो क्या है, उनके अंदर क्या होता है, बैंड्स की तरह स्ट्रक्चर दिखाई देता है, इसलिए क्या कहते हैं उसको हम लोग स्ट्रेटेड बोलते हैं। और ये मल्टी न्यूक्लिएट हो सकते हैं क्योंकि इनको कॉन्ट्रेक्शन करने में पावर ज़्यादा चाहिए, इसलिए क्या है इनके पास क्या है, न्यूक्लियस ज़्यादा है। और ये सारी की सारी क्या है, हमारे कहने पे मूव करती हैं, that is called the voluntary in nature है। क्लियर है? तो दो क्या हो गई, इनवॉलेंट्री हो गई, एक क्या हो गया, वॉलेंट्री हो गई। जो आपका हाथ पैर का मूवमेंट है वो सारा का सारा क्या हो गया, वॉलेंट्री हो गया। स्केलेटल मसल के अंदर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये दो प्रोटीन के बारे में पूछा जाता है कि कौन-कौन से दो इंपॉर्टेंट प्रोटीन है, तो यहाँ दिखाई दिया एक्टिन एंड मायोसिन है, जिससे क्या होता है हमारे अंदर कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पे होता है। कहाँ क्या फंक्शन क्या देखिए यहाँ पे, जो हम मूव करते हैं, हम स्माइल करते हैं, हम स्वालोड करते हैं, हम ब्रेथ करते हैं, साइन करते हैं, इन सब में क्या है यहाँ पे स्केलेटल मसल तो प्रेजेंट है, ये मूवमेंट होता है यहाँ पे। ये क-, किससे अटैच होती हैं, तुम्हारे बोन से अटैच होती है, इसलिए क्या कहते हैं इसको हम स्केलेटल मसल्स कहते हैं। इनकी जो यूनिट होती है इनको कहते हैं हम सार्कोमियर्स। हर एक मसल सेल के अंदर एक यूनिट है कॉन्ट्रैक्शन की, that is called the sarcomere. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान देना इस पर। स्मूथ मसल्स मैंने बताया था कि ये क्या होती हैं, स्पिंडल शेप की होती है, यहाँ स्पिंडल शेप दिखाई दे रहा है। और हर एक मसल से देखिए यहाँ पे एक नर्वस कनेक्शन है, ये अपने आप मूव नहीं कर रही। हमारे जैसे आइज़ की, आइज़ की बात कर लेते हैं हम लोग, यहाँ पे आइज़ की जो मसल्स होती है वो कैसे मूव करती है, आइज़ कहाँ से मूव कर रही है यहाँ पे, तो ये दिखाई दिया यहाँ पे। अब इनके ऊपर दिखाई दे रहा है कि कैसे इनके कॉन्ट्रैक्शन होता है, तो इनके ऊपर आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे कि डेंस बॉडीज प्रेजेंट हैं और काफ़ी एक रस्सी की तरह स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा होगा आपको यहाँ पे। अब इन रस्सी जो बंधी हुई है इनको क्या कह रहे हैं हम लोग, क्या इंटरमीडिएट फिलामेंट्स। ये इंटरमीडिएट फिलामेंट्स अभी ये क्या है, रिलैक्स है तो ऐसा दिखाई दे रहा है, अगर ये कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो ऐसे दिखाई दे रहा है, क्योंकि नर्वस सिग्नल आया और नर्वस सिग्नल क्या कर दिया, इसको स्ट्रेच कर दिया, कॉन्ट्रैक्शन करा दिया, तो उससे क्या हो गया यहाँ पे ये सारे के सारे जो इंटरमीडिएट फिलामेंट से क्या हो गए, स्ट्रेच कर गए, और ये क्या हो गया, इनके अंदर क्या हो गया, कॉन्ट्रैक्शन हो गया। ये काफ़ी बड़ी थी, ये काफ़ी क्या हो गई, छोटे फॉर्म में आ गई।
तो ये पूरा का पूरा नर्वस कनेक्शन से क्या है, कनेक्टेड है। यहाँ देखिए ये हर एक पे क्या है, नर्वस येलो कलर का नर्वस सिस्टम दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे। लोकेशन क्या हो जाएगा, हमारे इंटरनल ऑर्गन्स में प्रेजेंट है यहाँ पे, जैसे स्टमक के अंदर है, इंटेस्टाइन के अंदर है, यूरिनरी ब्लैडर के अंदर है, यूट्रस के अंदर है, ब्लड वेसल के अंदर। तो हमेशा क्वेश्चन आता है कि स्मूथ मसल्स का लोकेशन क्या है। हमारे इंटरनल बॉडी के, के अंदर ये सारी की सारी क्या होती हैं, प्रेजेंट होती हैं। इनकी सेल का शेप मैंने बता दिया कि स्पिंडल शेप होता है, प्रॉपरली क्या होती है, ऑर्गेनाइज होती हैं। और ये पुअरली ऑर्गेनाइज दिखाई दे रही है यहाँ पे, इनके ऊपर क्या है, बैंड्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट में, हार्ट मसल्स। हार्ट मसल्स में आपको दिखाई दिया ये क्या है, सारी की सारी क्या है, ब्रांच है, यूनी न्यूक्लिएट होती हैं। अगर देखा जाए तो एक सेल दिखाई दे रही है, इसमें देखिए एक सिंगल न्यूक्लियस दिखाई दिया, ये सेल दिखाई दिया, एक सिंगल न्यूक्लियस दिखाई दिया, ये सेल दिखाई दिया, एक सिंगल न्यूक्लियस दिखाई दिया। इसमें ये सारी की सारी ऐसे कनेक्टेड हैं जिनसे क्या होता है, एक नेटवर्क बन जाता है। उस नेटवर्क को बोलते हैं क्या हम लोग, syncytium. The cell work as a unit. सारे की सारी सेल क्या कर रही हैं, एक जैसे क्या है, आपस में कनेक्टेड हैं। ये जो आपस में आप ब्लू कलर का दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे structure, this blue colour structure is called the intercalated disc. ये आपस में इनमें क्या होते हैं, गैप्स प्रेजेंट होते हैं, जिनके चैनल्स प्रेजेंट होते हैं, जो क्या करते हैं आपस में सारे सेल्स को एक ही साथ क्या करते हैं, इनमें क्या होता है, करंट का फ्लो हो सकता है। और ये पूरी की पूरी सेल्स आपस में एक यूनिट, यूनिट बन के क्या करती हैं, कॉन्टेक्ट कर जाती हैं। क्योंकि हार्ट हमारा क्या है, हमारा हार्ट जो का जो कॉन्ट्रेक्शन है, उस कॉन्ट्रेक्शन को क्या बोलते हैं हम लोग, मायोजेनिक बोलते हैं, क्योंकि हमारा ब्रेन इस कॉन्ट्रेक्शन को कंट्रोल नहीं करता। जिस हार्ट, जिस हार्ट का कॉन्ट्रेक्शन हार्ट के थ्रू होता है उसे मायोजेनिक कहते हैं, जिस हार्ट का कॉन्ट्रेक्शन न्यूरॉन के थ्रू होता है उसे हम न्यूरोजेनिक कहते हैं। मूव करते हैं हम लोग यहाँ पे। इंपॉर्टेंट है इसमें क्या, इंटरकैलेटेड डिस्क, इसका फंक्शन क्या दिखाई दे रहा है, इलेक्ट्रोकेमिकल इंपल्स को क्या करता है, पास कराता है एक साथ, और इसलिए क्या कहते हैं इसको हम लोग, सैनेक्टियम कहते हैं। एक यूनिट ऑफ क्या करता है, वर्क करने का काम करता है। यहाँ पे साइज दी हुई है इसकी। मूव करते हैं नेक्स्ट पे हम लोग। सबसे कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है एक न्यूरॉन का, टिपिकल न्यूरॉन का। सबसे पहले देखेंगे हम लोग कि सारे के सारे जो सिग्नल्स होते हैं वो कौन रिसीव करता है न्यूरॉन के अंदर। तो वो सिग्नल्स हैं यहाँ पे ब्रांचेस, ब्रांचेस स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं, it's called the dendrite. Dendrite ही क्या करता है, सिग्नल्स को रिसीव करने का काम करता है। सिग्नल्स आते हैं कहां पे, इस ब्लू वाले एरिया में। इस ब्लू वाले एरिया को बोलते हैं क्या, सेल बॉडी। सेल बॉडी को हम और क्या बोल सकते हैं, इसको बोलते हैं क्या, सोमा बोलते हैं, और क्या बोलते हैं, साइटोन भी बोलते हैं। इसके अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट है। इस सेल के अंदर एक सेल ऑर्गेनेल नहीं है, इसको बोलते हैं क्या, सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम अगर बात करें तो सेंट्रोसोम न्यूरॉन्स के अंदर क्या होते हैं, नहीं पाए जाते, बाकी सेल्स में पाए जाते हैं। ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है आपको यहाँ से। अब सेल बाहर निकलती है यहाँ पे, यहाँ से आपको ब्लू कलर का एक, एक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। ये ब्लू स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, क्या है ये, इसको कहते हैं क्या, एक्सॉन। अब इसके थ्रू क्या होगा, नर्वस जो सिग्नल है ये आगे की तरफ ट्रांसपोर्ट किया जाएगा।
ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है यहाँ पे। इसके ऊपर न्यूरॉन्स क्या होते हैं, दो टाइप के होते हैं। अगर माइलिन शीथ लगी हुई तो कहेंगे इसको माइलिनेटेड, अगर नहीं लगी तो क्या बोलेंगे, नॉन माइलिनेटेड। ये माइलिन शीथ का फॉर्मेशन कौन करता है, ये जो स्वान सेल्स दिखाई दे रही हैं ये करती हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ चुका है यहाँ पे। स्वान सेल्स क्या कर रही हैं, माइलिन शीथ का क्या कर रही हैं, फॉर्मेशन कर रही हैं। साथ ही में क्या कर रही हैं, ये स्वान सेल्स क्या करती हैं, जो एक्सॉन है यहाँ पे दिखाई दे रहा है, एक्सॉन दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे, इसको क्या करती हैं, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का काम करती हैं। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्वान सेल का दो फंक्शन हो गया, ये फॉर्म कर रही है किसको, माइलिन शीथ को, और साथ में क्या कर रही है, एक्सॉन को क्या, एक्सॉन को क्या कर रही है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का रोल प्ले कर रही है यहाँ पे। ये जो गैप दिखाई दे रहा है इनके बीच में, स्वान सेल्स के बीच में, ये एक्सॉन ही है, लेकिन इस गैप को क्या बोल रहे हैं हम लोग यहाँ पे, नोड ऑफ रैनवायर बोल रहे हैं। लास्ट में ही जाके सारे के सारे एक्सॉन्स क्या होते हैं, काफी ढेर सारे ब्रांचेस में क्या होते हैं, डिवाइड कर जाते हैं, और इन्हें हम बोलते हैं क्या, एक्सॉन टर्मिनल। अब सिग्नल जो यहाँ पे रिसीव हुआ था वो एक्सॉन के थ्रू कहाँ पहुंच गया, यहाँ पहुंच गया। ये एक्सॉन अगले सेल के, अगले न्यूरॉन के डेंड्राइट से क्या होते हैं, कनेक्ट होते हैं। तो फिर से क्या होगा, सिग्नल डेंड्राइट के थ्रू क्या करेगा, आगे बढ़ जाएगा। यहां दिखाई दिया यहाँ पे कि axon terminal connect to the dendrite or cell body of the next neuron, it connects with any muscle, या एक ये किसी डेंड्राइट से कनेक्ट होंगे या किसी मसल से कनेक्ट होंगे। यहां दिखाई दे रहा है आपको वहां पे, देखिए ये जो लास्ट में टर्मिनल दिखाई दे रहा है, एक दूसरे से क्या कनेक्ट दिखाई दे रहा है यहाँ पे, जहां पे इनका कनेक्शन है उस कनेक्शन को हम बोलते हैं क्या, साइनेप्स। अब इस कनेक्शन के थ्रू क्या होता है, सारे के सारे न्यूरोट्रांसमीटर जो होते हैं, जो केमिकल है जो सिग्नल को ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है, उसे बोलते हैं कि हम लोग न्यूरोट्रांसमीटर। और एक कॉमन न्यूरोट्रांसमीटर है, इसको बोलते हैं हम लोग एसिटाइलकोलिन। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इसमें एसिटाइलकोलिन। क्लियर है। अब ये, ये क्या हो गया, एक्सॉन का टर्मिनल एंड है, ये क्या है, दूसरे सेल की क्या है, डेंड्राइट दिखाई दे रही है यहाँ पे। ये जो न्यूरोट्रांसमीटर है ये साइटॉन वाले प्लेस पे क्या हुए थे, फॉर्म हुए थे, इसके अंदर फॉर्म हुए थे। यहां से ये मूव करते करते यहां पहुंच गए और यहां से क्या हो गया, ये रिलीज हो गए क्या यहाँ पे, इसके अंदर क्या हो गया, ये रिलीज हो रहे हैं यहाँ पे। अब ये सिग्नल क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, मूव कर जाएगा नेक्स्ट में। इसे क्या हो जाएगा, जो नर्व इंपल्स यहाँ पे जनरेट हुई थी वो इस लिक्विड के थ्रू, इस न्यूरोट्रांसमीटर एसिटाइलकोलिन के थ्रू क्या होगी, ये नेक्स्ट वाले पहुंच जाएगी कहाँ पे, डेंड्राइट के पास। इन गैप को बोलते हैं हम लोग क्या, साइनेप्टिक गैप, क्लेफ्ट, क्लेफ्ट बोलते हैं इसको हम लोग। और इस पूरे के पूरे जंक्शन को बोलते हैं क्या, साइनेप्स बोलते हैं। इस टाइप के बिलियंस ऑफ जंक्शन हमारे ब्रेन में प्रेजेंट है। अब बात करते हैं कि एक ब्लू कलर के स्ट्रक्चर्स की जो इस सेल के अंदर प्रेजेंट होता है, जो इंपॉर्टेंट होता है, इसे हम बोल रहे हैं क्या, निसल बॉडी। ये किससे बनी हुई है, ये बनी हुई है दो चीजों से।
कभी-कभी क्या होते हैं, जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यहाँ प्रेजेंट है, सबको पता है कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर प्रेजेंट होते हैं क्या, राइबोसोम्स का अटैचमेंट होता है। ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कभी-कभी क्या होते हैं, टूट के बिखर जाते हैं। तो बिखरने के बाद क्या होते हैं, इनके ऊपर राइबोसोम्स का जो अटैचमेंट, अटैचमेंट होता है, इन्हीं स्ट्रक्चर को बोलते हैं, जिसमें क्या है, ईआर भी प्रेजेंट है, प्लस क्या है, फ्री राइबोसोम भी प्रेजेंट है। इनको हम क्या बोलते हैं, निसल्स बॉडी बोलते हैं, या निसल्स ग्रैन्यूल बोलते हैं, या निसल्स सब्सटेंस बोलते हैं। तीन चीज बोलते हैं आप। ये काम क्या करते हैं, ये फॉर्म करते हैं क्या प्रोटीन्स को, ये फॉर्म करते हैं क्या एंजाइम्स को, और ये फॉर्म करते हैं क्या न्यूरोट्रांसमीटर्स को। तो ये सारे के सारे जो ब्लू कलर के स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं आपको यहाँ पे, ये क्या है, ये, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, साथ में क्या है, फ्री राइबोसोम है, आपस में अटैचमेंट है, और इन दोनों से मिलकर क्या बन गया यहाँ पे, निसल्स बॉडी बन गया। क्लियर है? यहाँ पे जहां से एक्सॉन का फॉर्मेशन हो रहा है वहां पे आपको एक हिल लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देगा। यहाँ पे अगर आप इसको उल्टा करके देखें तो आपको हिल लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देगा। यहाँ पे मैं ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पे हिल की तरह एक स्ट्रक्चर दिखाई देगा। ऐसे देखिए यहाँ पे ये हिल हो गया, यहाँ पे हिल का टॉप हो गया। यहाँ पे इस ये हिल लाइक स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं हम लोग, एक्सॉन हाइलॉक बोलते हैं। इसी से क्या होता है, आगे यहाँ पे चीज़ें नर्वस कंडक्शन क्या होता है, मूव करता है। साथ में दिखाई दिया यहाँ पे न्यूरॉन्स हमारे बॉडी की क्या होती हैं, हमारे नर्वस सिस्टम की क्या होती है, यूनिट्स होती हैं। इन न्यूरॉन्स से भी ज़्यादा हमारे ब्रेन में सेल्स प्रेजेंट हैं, जिन्हें हम कहते हैं क्या, न्यूरोग्लिया। न्यूरॉन सेल्स जो होती है ये एक बार अगर डिवाइड बन गई है, जितना भी ये हमारे एम्ब्रियोनिक टाइम में बन के तैयार हो जाती है, पैदा होने के बाद कोई भी न्यूरॉन्स क्या होता है, डिवाइड नहीं करता है, ये डिवीजन नहीं करती है। डिवीजन क्यों नहीं करती, इसका शेप इस टाइप का है कि डिवीजन नहीं कर सकता, साथ में इसमें क्या है, सेंट्रोसोम भी नहीं इसके अंदर, इसे डिवीजन नहीं कर सकता। यहाँ पे ये पूरी सेल जो है ये नर्वस सिस्टम की यूनिट है, neurons are the unit of the nervous system. Clear है यहाँ पे? आगे देखते हैं हम लोग यहाँ पे। और ये जो न्यू-, न्यूरोग्लिया है ये क्या है, सपोर्टिंग सेल्स हैं। अगर हमारा न्यूरॉन कहीं भी डैमेज हो जाता है तो उसके प्लेस पे ये न्यूरोग्लिया क्या करती है, ग्रो कर जाती है। ये डिवाइड कर सकती है लेकिन वो डिवाइड नहीं कर सकती है। तो ये हमारा लास्ट था, ये लास्ट कॉम्प्लेक्स टिश्यू था, न्यूरो, न्यूरो, नर्वस टिश्यू की बात करते हैं हम लोग। प्लीज अगर आपको मुझसे जूम क्लासेस पे स्टडी करनी है तो मुझसे कांटेक्ट करें आप। रेगुलर जूम क्लासेस पे क्लासेस चलती रहती हैं, क्लास 9 से लेकर क्लास 12 तक नीट की क्लासेस चलती रहती हैं, तो प्लीज़ मुझसे कांटेक्ट करें क्लास लेने के लिए, वहाँ डिटेल पढ़ेंगे हम लोग आप लोग। और, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you so much students.